नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आपके घर में जो पुजा स्थान है यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी होती है जो आप रखें तो दोस लगता है लेकिन कुछ चीजें जरूर रखनी चाहिए ताकि सकात्मक उर्जा आती रहे और आप लोगों के घर में सिर्फ खुसिया हूँ टेंसन हो ही नहीं हम पुजा आखिर क्यों करते हैं सकात्मक उर्जा के लिए हमें जीवन में मुस्किलों से बाहर रहना है हम नहीं चाहते हमारे लाइफ में किसी भी तरह का कोई टिंसन हो इसलिए हम भगवान की सरन में होते हैं कि भगवान हमें सही समय पर रास्ता बताईए और हर मुस dispos से हमें बचाईए इसलिए हम पुजा पाठ भी करते हैं तो चलिए आज जानते हैं वास्तू क्या कहता है आपके पूजागर में क्या रहना चाहिए और क्या नहीं? घर के एक हिस्से में भगवान के लिए अस्थान जरूर बनाया जाता है लेकिन कई बार आपके द्वारा की जा रही पूजा का फल आपको मिलता ही नहीं तो आखिर आपकी पूजा करने में कमी है या कहीं कोई ऐसा वास्तू दोस है जो आपकी पूजा को स्विकार होने ही नहीं दे रहा तो घर में बने जो मंदिर है चाहे वो आप कहीं भी पुझा करें मंदिर यानि जहां भगवान का अस्थान है जहां पर आप दिया जलाते हैं तो वो अस्थान कैसा है और कौन सी वस्तु ऐसी है जो मंदिर में भूल कर भी नहीं रखनी चाहिए वरना आपकी पूजा स्विकार ही नहीं होगी देखिए पूजा हमेशा वास्तु की बात करें तो घर के इसान कोन यानि उत्तर पूरब दिसा की ओर करें तो ये सर्वोत्तम माना जाता है अगर घर में बना जो आपका मंदिर है वास्तु के बिपरित हो मंदिर नहीं भी है आप कहीं भी पूजा करते हैं तो अगर आप वो सही जगा नहीं है तो मन भी आपका पूजा में नहीं लगेगा और इसका लाब भी नहीं मिलेगा अब ऐसे में कुछ वास्तु टिप्स जो आपके पूजा करते हैं जब भग्वान को तो आपकी पुजा जल्दी स्विकार होगी इसके लिए सबसे पहली बात तो एक भगवान की मुर्ती एक ही रखे दो ना रखें दूसरी भगवान गनेश की तीन परतिमा तीन मुर्ती पूरे घर में नहीं होना चाहिए सिप पुजा स्थान में नहीं वलकि घर में होना ही नहीं चाहिए दो बस बहुत है एक आप अपने घर में मुर्ती रख सकते हैं जहां पुजा करते हैं और कहीं पर तस्वीर भी लगा सकते हैं नहीं तो सुब कारियों में अर्चने आएंगी बनते बनते कारे आपके विगड़ने लगेंगे वास्तु सास्त के अनुसार घर के मंदिर में कभी भी टुटी फुटी भी मुर्ती या तस्वीर है बहुत पुरानी हो गई है ऐसे तस्वीर की मुर्ती की पूजा ना करे वरना नकातमकत बढ़ेगी और देवता भी नाराज होंगे घर के जो मंदिर है जो पूजा स्थान है हमेशा उत्तर पुरव दिशा में ही बनाए दक्षिन या दक्षिन पस्विम असूब दिसा होता है इस दिसा में पुझा पाट आप नहीं कर सकते। नहीं तो आप पूजने फल नहीं मिलेंगे और घर के मंदिर में दो संख मत रखिए। आप अप जैसे बहुत सारे घरों में होता है कि आप एक संखietnam अस्थापित कर देते हैं एक बजाते हैं लेगी जो अस्थापित कर दीए वो ठीक है पर बजाने वाले एक साथ ना रखे उसे हटा कर कहीं अलग से रखे तो घर के मंदीर में दो संख एक साथ नहीं रखना है वास्तू के अनुसार मंदिर जहां पर आप भगवान की पुजा करते हैं आसपास सोचाले मदवन बाईगे और दूसरा बहुत ज़्यादा बड़ी-बड़ी मुर्तियां भी घर में नहीं रखनी चाहिए पुजा अस्थान पर अगर आप सिबलिंग रखते हैं तो अंगुठे से छोटा रखें और पारत सिबलिंग रख लें तो आपकी पुजा भी जल्दी स्विकार होगी देवी देपताओं की हमेशा सौप्ट मुद्रा सौम में मुद्रा में मुस्कराती भी तस्वीर लगाई है अब यह नहीं कि आपने तस्वीर लाई है मुर्ति लाई है और भगवान का आँख उपर की ओर देख रहा है नहीं भगवान की आँखें आपको देखें आपको आसिरबाद दे चिहरे पर मुस्क्राहट हो ऐसी ही मुर्ती या तस्वीर आप लाके रखेंगा ये आपके लिए बढ़िया होगा उग्र देभी देटाओं की मुर्ती स्वरू बाली तस्वीरें मत रखियेगा वरना जीवन में मुस्किलें बढ़ जाएगी और हनमान जी की भी जरूरत से ज़्यादा बड़ा मुर्ती नहीं रखें और जब हनमान जी की आप मुर्ती घर में रखते हैं तो प्रयास ये करें कि हनमान जी बैठे वे हों खड़े हनमान जी की तस्वीर की पूजा मत कीजेगा तो पूजा करने में मन अगर एकागर ना हो रहा हो तो धन संपत्ति का नुकसान होने लगता है भूल कर भी आप अपने स्टोर रूम में पूजा का स्थान मत बनाए और ना ही बेड रूम में आप पूजा करें तो आप भूल कर भी पूजा की अलमारी अस्थान पर भी ना रखें जहां पर कबाड है इन चीजों से आपको बशना चाहिए अब जैसे कि आप घर में रोज मंदिरों में फूल चलाते होंगे तो भगवान की पूजा के फूल आप यह नहीं की बासी पड़े वे हैं घर के कोने में रखे वे इसे ही नहीं है आप उनको हटाईए कोसिस करें कि साम के समय ही हटादे क्योंकि जो सुखावा पुस्प है वो परेसानी को, दरिता को, गरीबी को, अकाल मिर्तियू, मंगल दोस जैसी समस्याएं पैदा करता है इसलिए उनको तुरंथ हटाईए पूजा घर में मूर्तियों को लेके ये भी नियम है कि ग्रहस्त लोगों को बड़ी मूर्तियां मंदिर में अपने घर में नहीं रखना चाहिए और पूजा घर में भूल कर भी अपने पितर देवों की तस्वीर मत लगाईएगा सास्तों में इसे भी अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि पूर्वजों की तस्वीरे मंदिर में लगाने से सही नहीं होता आप अपने घर के दक्षनी दिवार पर लगाईए ताकि पितर परसंद नहों लेकिन मंदिर में मत रखिएगा तो मंदिर में रसोई घर भी मत बनाईए क्योंकि वास्तु के अनुसार भी ठीक नहीं है ये और संक को भगवान विश्नु का परतीक माना जाता है इसलिए हमेशा इसको बदलिए मत बलकि संक को आप रोज बजाईए सुभा तीन बार साम में तीन बार अगर आप लड़ू गोपाल की पूजा करते हैं प्रसाद जरू उनको अर्पित कीजिए अगर लड़ू को गोपाल को लेकर आप कहीं जा रहे हैं तो आप लेकर जाईए उन्हें घर में बंद करके मत जाईएगा क्योंकि उन्हें बीना भोजन कराए आप खा भी नहीं सकते इसलिए जो बेक्ती नियम करते हैं उनके घर में देखे जाईए उन्हें अब जैसे सिबलिंग रखिएगा तो सिबलिंग आप हमेशा ही अंगुठे से छोटा ही रखें घर में नुकिली चीजें मत रखिए धारदार चीजें भी मत रखिए नहीं तो आपकी पुजा का पूरा फल भी आपको नहीं मिलेगा मन भी एकागर आपका नहीं रहेगा और अंत में जब आप पुजा करते हैं तो एक निश्चित समय पर रोज किया करें तब आपकी प्राथना जल्दी स्विकार होती है मोर पंक अपने पुजा स्थान पर जरूर रखिए माना जाता है मोर पंक रखने से घर में सकात मकता आती है और भगवान स्री कृष्ण को मोर पंक बहुत प्री है तो आप भगवान स्री कृष्ण के माथे पर सजा कर रखे मोर पंक रखने से घर में कीडे मुकरे बेगरे भी नहीं आते गंगा जल हिंदू धर्म में गंगा जल को बहुत पवितर माना जाता है और हर घर में पुजा स्थान पर गंगा जल भी होता है तो मंदिर में गंगा जल रखने से मालक्षमी की विसेश कृपा होती है लेकिन जब भी आप गंगा जल रखे तो चांदी या पीतल के बरतन में रखें घर में सुकसांती बनी रहती है संख तो आपको रखना ही है और संख से आप जल भी भगवान स्रीहरी को अरपित कर सकते हैं साली गराम भगवान को अपने पुजा स्थान पर मत रखें बलकि साली गराम भगवान को आप अपने तुलसी जी के अस्थान पर रखें क्योंकि सालिगराम भगवान हमेशा घर से बाहर रहते हैं तुलसी जी के पास जीवन में आर्थिक समस्या नहीं आती जिस घर में सालिगराम भगवान होते हैं तो गंगा जल के साथ गोमुत्र भी है जो बहुत पवित्र होता है और जिस घर में गवमुत्र रखा होता है देवी देपताओं का आसिरबात भी बरसता है घर के मंदिर में आप दिया भी जलाते होंगे और धूब भी दिखाते होंगे और इन सभी चीजों को जलाने के लिए आप माचिस का बेभार करते हैं सब्सक्राइब कि गोल को आपके का सब्सक्राइब से बचेंग और हैं यही उत्तों से शाय। पूजा करने के बाद जली होकि आप फेक देते हैं तो फिर आपको यह पीडियों के अंतक बना रहना क्या बसकता है क्योंकि घर के मंदिर से जुड़ी कुछ ऐसी बाते हैं जिसका आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए वरना आपको पुजा का फल पुरा नहीं मिलता अब जैसे आपने घर में पुजा कर ली और जली भी माचिस की तीली वहीं पर नहीं फेक हैं जो आपके मंदिर में मुर्जाया वह पुस्प है जली भी रूई की बाती है उसको तुरंद रटा हैं क्योंकि अपने पुजा अस्थान को हमेशा साब भी रखना है और घर में प्रयोग कर सकते हैं यह सरवोत्तम होगा लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा घर में माचिस रखनी तो चाहिए क्योंकि माचिस नहीं रहेगा तो कैसे आप जलाएंगे पर माचिस रखने के कुछ नियम होते हैं अगर आप पुजा अस्थान पे में लपेट के किसी डबे में डाल कर रखें डारेक्ट मत रखिए नहीं तो नकात्म कुर जाएं फैलेगी और घर के मंदिर को जितना साफ रखेंगे उतना ही अच्छा है पुजा घर में क्या नहीं रखना चाहिए देगे बासी हो चुका पुराना फूल जो है माला है अगर बत्ती है अगर बत्ती की यहां तक कि बास से बनी अगरत्ती भी यूज नहीं करनी चाहिए नहीं तो नकात्म कुर्जा जादा परिसान करेंगी घर में परिसानिया आएगी पुजा का फल नहीं मिलेगा अपने घर के पुजा स्थान पर उग्र देबता की फोटो भी नहीं रखनी चाहिए सौप्ट मुद्रा यानि सौम में मुद्रा में जो भगवान की तस्वीर है उसी को रखें और खड़ी वी मा लक्ष्मी और हनुमान जी का तस्वीर तो भूल कर भी ना रखें पुजा घर में माचिस और जली वी माचिस कित्तीली भूल कर भी ना रखें वरना आपके घर में आपको एक तो पूजा का फल नहीं मिलता और नकात्मक उड़ जाएं बढ़ जाती हैं दीपक के लौ का रंग भी बताता है कि आपकी पूजा स्विकार हुई या नहीं हम आपसे भी दा लेते हैं जानकरी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कम